कि देखो बीडियो पॉज करो सौल करने की कोशिस करो पोटेंशियल एक रीजन में आपको दिया है ओल लेड़ी यह एक्सप्रेशन ऐसा कोश्चन हमका भी बार करके आएं और उस रीजन में हमें फिल्ड निकालना है एक फिल्ड निकालना है एलेक्टिक फोर्स एक्सपेरिय यह मेरा रीजन है मालो मैंने एक रीजन डिफाइन कर दिया यह तो इस रीजन में जो पोटेंशियल है वह 6x 6x-8xy-8xy-8y-6y-z अब इस रीजन में मुझे फिल्ड चाहिए यहां पर मुझे फिल्ड चाहिए यह p-point है और इस p-point पॉइंट पॉइंट चाहिए आपको पता होगा कि फिल्ड है वेक्टर कॉंटिटि है और अगर मुझे यहां फिल्ड चाहिए तो उन तीनों वेक्टर का resultant होगा sum होगा तो हमें पहले पता और इस point का coordinate भी दिया हुआ है 1,1,1 actually जब तक मुझे field नहीं पता चलेगा तब तक मैं इस point पर force नहीं निकाल पाऊंगा अब अगर मैं यहाँ पर प्लस चाल रखता हूं प्लस Q तो वो कितना force experience करेगा Q की value इन्हें नो 2 कुलां दिया हुआ तो यहाँ पर field निकालन हो तो हमें force का पत्म value 2 से multiply कर दूँगा तो मेरा target है इस point पर field निकालना क्योंकि जैसे ही मैं 2 कुलां ले आगे रखूंगा वो field होने की वज़े से force experience करेगा इसकी value यह है और उस field कैसे निकालेंगे फिल्ड एक वेक्टर quantity है और वो जो वेक्टर है वो तीनों का resultant लोगा मेरे प्यारे बच्चों तो x-axis में field देखो x-axis में field क्या होता है minus dv over dx i के इसको x के respect differentiate कर रहा हूं कर लोगे आप इसको x के respect differentiate कर रहा हूं माइनस और माइनस x के respect differentiation द्यान देना 6x का x के respect में differentiation 6 minus 8xy का x अभी मैं x के respect में कर रहा हूं तो y और z मेरे क्या होंगे constant होंगे तो इसका मतले भी हुगा कि y अगर constant है तो यह आजाएगा minus 8y और यह constant है y तो इसका differentiation 0 यह भी constant है इसका differentiation 0 यहां पर दिया हुआ है आपको coordinate x is equal to 1 y is equal to 1 और z is equal to 1 this is the field तो यहां से मैं minus 6 यहां से minus 6 minus 8 multiplied by 1 i-cap means यहां पर जो मुझे x-axis में फिल्ड मिला minus 2 i-cap मतलब मिला कि plus 2 i-cap this is the field in x-axis इसको आप में याद रखना है कि x-axis में फिल्ड इतना है तो इसको अगर मैं y के respect में differentiate करूंगा तो 6 x constant रहा minus sign और 6 x constant रहा इसका differentiation चला गया 0 माइनस 8 x मिल गया है यहां से और यह y के respect में डिफ्रेंशी असा minus a 8 और यह plus 6 z z कर अब x y z की value 1 1 दिया हुआ है तो यह minus और minus 8 और minus 8 और plus 6 z कर क्योंकि put the value of x and y पेया जाएगा minus minus 16 और plus 6 z कर तो यहां से मुझे मिलेगा minus plus 10 z कर दिशी दफिल्ड इन y-axis अब z-axis में फिल्ड इसी को z-axis में फिल्ड निकालो तो जो z-axis में फिल्ड होगा ez is equal to minus db over dz इसको मैं क्या करूँ z के कैफ इसको मैं z के के कैफ वाई की वेल्ड डाल दोगे तो जो z-axis में फिल्ड आ जाएगा minus 6 k कर दिशी दफिल्ड अब नेट फिल्ड इस पेस में कितना हुगा तो इन तीनों का वेक्टर सम तो नेट फिल्ड जो मिल जाएगा मेरे प्यारे बच्चे हो वो x plus y plus z का यह आ जाएगा समेशन तो अब इन तीनों को जोड़ लो प्लस 2 i के यहां से plus 10 z के यहां से minus 6 k के इस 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 पेस में मुझे नेट फिल्ड इतना आ जाएगा बराबर है अभी हमारा प्रॉब्लम् सॉल्व नहीं हुगा अब बसी इस हमारा प्रॉब्लम् सॉल्व हमें चाहिए फोर्स तो फोर्स इच्कॉल टू उस पेमार 2 कलांब का चार्ज रखूंगा उस पॉइंट पर तो फोर्स इचकॉल plus 10 ka square plus 6 ka square under root this is the magnitude of the field so how much this 4 plus 100 plus 36 6 1 1 40 to 2 or under root 140 mother 70 mother to under a 35 a minute take a minute take a minute a list of times for 2 multiplied by 4 multiplied by 35 under root 2 under root 35 this is the final solution 4 4 for 4 it's not newton force like a day with a 4 under root 35 for a lambas walta lenita for under 35 that is ॐ ये डी ओप्शन से सेयें